जय महाकाल दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? आशा करता हूँ भले चंगे होंगे, मज़े में होंगे। दोस्तों, इस संसार में काफ़ी ऐसी चमत्कारिक चीज़ें हैं कि जिन चीज़ों को व्यक्ति यदि अपने पास में रखता है तो इन चीज़ों का प्रभाव इतना बड़ा है कि इंसान की इच्छा पूर्ति होने लग जाती है। वो जो चीज़ों को चाहता है वो चीज़ें स्वतः उसको मिलने लग जाती हैं। ऐसी ही एक चीज़ के बारे में मैं आज आपको बताने वाला हूँ कि यदि आप पैसा टका चाहते हैं, धन दौलत चाहते हैं, मकान, दुकान, ज़मीन, खेत वगैरह यदि खरीदना चाहते हैं तो आज मैं आपको एक चीज़ बताऊंगा। इस चीज़ का अपना महत्व है। ये चीज़ इतनी शक्तिशाली है कि यदि कोई व्यक्ति इसको अपने पास में रखता है तो ऐसे व्यक्ति के इर्द गिर्द हमेशा पैसा बना रहता है। ऐसे व्यक्ति के जीवन से कभी भी पैसा खत्म नहीं होता। और यह व्यक्ति जो कोई भी जितने भी बड़े-बड़े सपनों को संजोता है उसके वे सारे ही सपने परिपूर्ण होते हैं। ऐसी कई चमत्कारी चीज़ें इस संसार में मौजूद हैं। मैंने कई चीज़ों के बारे में इन वीडियोस के बारे में बताई, इस वीडियोस के द्वारा बताया और कई लोगों को इसका काफ़ी लाभ हुआ है। तो इसी श्रृंखला में एक और चीज़ आज मैं आपको बताऊंगा कि इस वस्तु को यदि आप लेकर के आ जाते हैं तो ये साक्षात शुक्र का रूप माना जाता है, शुक्र का प्रतीक माना जाता है। यदि इस चीज़ को आप अपने पास में रखते हैं तो आपके पास में आजीवन कभी भी पैसा तो खत्म होगा ही नहीं, लेकिन साथ ही साथ आप जो कोई भी बड़े-बड़े सपने देखेंगे, जैसे गाड़ी खरीदना, मकान खरीदना, ज़मीन खरीदना, प्लाट खरीदना, ये सारी चीज़ें भी आपकी अपने आप पूरी होने लग जाएंगी। इस तरह के योग बनने लग जाएंगे, संयोग बनने लग जाएंगे कि एक के बाद एक आप तरक्की करते चले जाएंगे और एक के एक के बाद एक चीज़ों को आप पाते चले जाएंगे। लेकिन उसके पहले दोस्तों, यदि आप हमारे चैनल में नए हैं तो मैं आपको बता दूं कि हम इस चैनल के माध्यम से हमारे प्राचीनतम ग्रंथों में छुपे हुए कई ऐसे गूढ़ रहस्य हैं जिसके बारे में जानकारी प्रदान करते हैं। तो यदि आप भी इसी तरह की जानकारी में रुचि रखते हैं तो अभी हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को प्रेस कर दीजिए। इससे हमारे द्वारा बताए गए उपाय आप तक आसानी से और तेज़ी से पहुंचेंगे। ठीक है, तो चलिए बताता हूं दोस्तों वह चीज़ के बारे में कि जो स्वयं बहुत चमत्कारिक है, शुक्र का प्रतीक माना जाता है, शुक्र का ही रूप माना जाता है। यह वस्तु जिस किसी भी व्यक्ति के पास में रहती है वो व्यक्ति हमेशा धनवान बना रहता है और ऐसे व्यक्ति के सारे सपने सच होने लग जाते हैं। ऐसा व्यक्ति घर, मकान, दुकान, गाड़ी, बंगलों का मालिक बनता है, समाज में अपना नाम और प्रतिष्ठा स्थापित करता है।
जी हाँ दोस्तों, ये जो चीज़ है ये है गूलर का पेड़। गूलर के पेड़ की जो जड़ होती है इसको आप किसी भी शुक्रवार के दिन लेकर के आ जाएं और लाने की विधि मैंने बताई हुई है कैसे लाना। किसी भी सजीव चीज़ को आप लाते हैं तो लाने के एक दिन पहले आप जाकर के प्रार्थना करें कि आप उसे किस उद्देश्य से ले जाना चाहते हैं और विनती करें कि वो आपका शुभ करे। ऐसा करने के बाद आप दूसरे दिन जाकर के उसे लेकर के आएँ और जब भी उसे लेकर के आए तो रिक्त हाथ उसे लेकर के न आए, कुछ रुपए, कुछ धन धान्य, फूल, कुछ भी ऐसा चढ़ा करके इसके बाद उसे लेकर के अपने साथ आए। तो गूलर की जो जड़ है इसको आप शुक्रवार के दिन लेकर के आ जाएं, धो करके स्वच्छ करके चांदी के ताबीज में आप भरवा करके इसको गले में धारण कर लें। इसके बाद आपके पास से कभी भी पैसा खुटेगा नहीं। इस चीज़ का अपना इतना महत्व है कि यह चीज़ जिस किसी भी व्यक्ति के पास में रहेगी उस व्यक्ति के पास में आजीवन पैसा बना रहेगा, चाहे कहीं से भी आए, किसी भी बहाने से आए, किसी भी तरह से आए, लेकिन इस व्यक्ति के पास में पैसा आता रहेगा और आप इस पैसे से अपना जो कोई भी सपने हैं उसको भी सच कर पाएंगे। ठीक है, तो चलिए दोस्तों, अब इसी उपाय के साथ मुझे दीजिए विदा और आप लोग देखते रहिए DIVYA PRAKASH और अपने जीवन में लाभान्वित होते रहिए। धन्यवाद।